तो हेलो एब्रिवन आज के इस वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं सही प्रोग्रामी टू चेक नमरीच ओड और इभेंट टिक है तो मैं इसमें यूज करने जा रहा हूँ इफ एल्स स्टेटमेंट को मैंने पिछली वीडियो में भी डिसकस किया हुआ है अगर आप इस वीडियो पे पहली बार आये हैं तो फिर भी आप समझ सकते हैं और इससे अच्छा बेटर समझना है तो आप हमारे पिछले वीडियो को सी लैंगेज के प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं अगर यह कंडिशन इफ वाले के अंदर वाले कंडिशन प्रूव हुआ तो वह वाला स्टेटमेंट रन कर जाएगा अधर्वाइज वाला स्टेटमेंट रन करेगा यह बात क्लियर हैं हमने हर प्रोग्राम में आपको पहले यह बताया है कि प्रोग्राम को स्टार्ट करने से पहले आपको हीडर फाइल को इंक्लूड करना होगा तो आपने यहां पर हीडर फाइल इंक्लूड कर लिया ठीक है तो हीडर फाइल इंक्लूड करने से क्या फैदा है जो भी उसका इ सबसे पहले कि मैं चेक करने जा रहा हूं कि कोई नंबर ओड है या इवेन है ठीक है यहाँ पर ओड और इवेन कब चेक करेंगे जब आपके पास एक नंबर है आप यह माने कि आपके पास एक नंबर आ गया ठीक है आपके पास एक नंबर आ गया अब उस नंबर को आप कैसे चेक करेंगे सबसे आपके पास नंबर फाइब आ गया उस नंबर को आप कैसे चेक करेंगे कि वो ओड है या इवेन है आप उसे डिवाइड करेंगे अगर रिमाइंडर नहीं बचा तो कह देंगे ये इवेन है otherwise कह देंगे ओड है उसी प्रकार अगर आप इसमें कुछ ऐसा कंडिशन लगा देंगे उससे पहले मैं यह बता दूँ कि यहाँ पर हमने एक मैसेज छो रहा है कंसोल पर और यहाँ पर इसे बोला जाता है अगर यह नहीं लगाएंगे तो प्रोब्लम आएगी बेटर है कि आप इसे यूज करके तब यहाँ नमबर लिखें और यह नमबर यहाँ इसलिए लिखा है क्योंकि हमने इसका इडेंटिफायर बनाया है चुकि देखिए आप यहाँ नमबर एसकेंड करवाएंगे और इसे रखेंगे कहाँ पर इसका मेमरी लोकेशन होना चाहिए तो मेमरी लोकेशन का नाम है नम एंड इसका डेटा टाइप है इंटिजर तो सब्धिए हम इंटिजर टाइप को ही हम इंपुट करवा रहा है ठ इसे डिवाइडेड वे मोडिलस टू ठीक है इसे डिवाइडेड नम मोडिलस टू इक्वाल टू इक्वाल टू इक्वाल टू इसे असाइन्मेंट ऑपरेटर बोलते हैं अगर वो जीरो के एक्वाल हो जा रहा है चुकि मोडलस का है मतलब रिवाइंड जीरो अगर रिवा और परसेंटिंग क्या करता है इंटी तरवले प्रीट करना नहीं का है जो नमर आपने एंटर किया उस नमर को यह चेक कर रहा है तो अगर यह जिस्टिन में टूब हो आद कहा देंगे यह नमर जो इवें अधरवाइज ओड है ठीक है तो दिक है हमारा प्रोग्राम ऑलडी ब यहां नमबर थरी जब आप एंटर कर रहा है तो आप कॉपी प्रैन लेकर के उस पर डिवाइड करेंगे तो आप देखेंगे नीचे रिमेंडर पुछना कुछ बच रहा है ठीक है बट उसी जगह अगर मैं दुबारा प्रोग्राम को रन करूं दुबारा प्रोग्राम को और अेंटर करूँ 6 है कि सिपनिंप्र इतिकर दिखाता हूं फिर से मैंने कर दिखाता हूं और यहां पे एक रहिंवर कर दिया आं今ल क्यूंूर 544 फिर आप कर देखाता हूं यहां बिडारा विल्कुल ही स्क्षा इंड साफ सही चलगा है ठीक है तो हम कह सकते हैं कि हम पोर्ट और रिवेन नमर को चिक करने में सक्चम हो गए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप तो कंटिन्यूस हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे वीडियो को प्लीज लाइक एक सस्क्राइब एड लेस्ट जरूर कीजिए और अपनी दोस्तों की साथ जरूर से जरूर सेयर कीजिए क्योंकि उसे भी इस वीडियो का जरूर हो सकता है थैंक्यू सो मच फॉर वाज़िए